नमस्कार, मैं Adani संसार और आप देख रहे हैं PRB। इस वक्त हम गाजीपुर बॉर्डर पे मौजूद हैं और यहाँ की लगातार जो कवरेज है वो आपको दिखा रहे हैं। और हमारे साथ एक महिला किसान है जो इंटरनेशनल शूटर भी रह चुकी है, हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है। आज प्रधानमंत्री ने मन की बात देश के साथ की, आपने सुना मन की बात, क्या कहेंगे?
देखिए, मन की बात उन्होंने की, अच्छा लगा। वो किसान के मन की बात नहीं समझ पा रहे हैं, बहुत बुरा लगा। मन की बात में उन्होंने किसान इतने शहीद हुए उनको श्रद्धांजलि भी नहीं दी है। और दूसरी बात, किसानों का कोई मुद्दा नहीं उठाया। वो गेंडा, चीता, हाथी, बिल्ले उनका उठा रहे हैं, उनका दिमागी संतुलन ठीक नहीं है जी।
लेकिन 30 मिनट का उन्होंने भाषण दिया, लेकिन एक बार भी किसान के मुद्दे को नहीं लिया। ऐसा नहीं लगता कहीं ना कहीं आपको इग्नोर किया जा रहा है?
इग्नोर तो वो कर ही रहे हैं, और अब हम ही नहीं ऐसे इग्नोर करेंगे जैसे हमने सफाया करा था congress का। congress उन्हें मट्टी पलीत करनी चाहिए, हमने congress को इग्नोर कर दिया, अब हम ही ना करेंगे। ये कर रहे हैं तो क्या दिक्कत है, कोई परेशानी ना। ये देश का किसान है, इस पर कोई फर्क ना पड़ने का। राजनीति गद्दी पे बिठाना देश के किसान का काम है और उतारना भी इसी का काम है। इनकी बुद्धि सेट करके जाएंगे।
आप कह रही हैं कि congress को भी हमने हटाया, वो आप पे आरोप लगाते हैं, आप congress के इशारों पे काम कर रहे हैं।
भैया, हम किसी राजनीति दल को कोई सपोर्ट नहीं करते हैं। किसान आंदोलन में आए हैं, किसानों का सहयोग करते हैं, किसान परिवार से हैं, और किसी भी राजनीति दल से हमें जोड़ने की कष्ट ना करें। अगर हम किसी राजनीति दल से जुड़े हुए हैं तो आप इंक्वायरी बिठाइए, हम कब मना कर रहे हैं, बिठाइए। बताइए हमारा कौन सी सरकार में कौन सा पद है? कुछ नहीं है। हम तो आंदोलन में आए हैं किसानों का सहयोग करने। उनका दिमागी हालत ठीक नहीं, इसलिए वो अल्ल बल्ल लगा रहे हैं।
लेकिन प्रधानमंत्री जो 2-2 हजार रुपए किसान को देश की तो प्रशंसा करेंगे।
भैया प्रशंसा क्यों करेंगे? पहली बात, मेरे खाते में 2000 ना आए, और दूसरी बात यह 2000 रुपए की भीख मुझे चाहती नहीं, ठीक। तीसरी बात यह कि 2000 की भीख जो 16 रुपए प्रति रोज के जो इन्होंने भिखारी बनाया देश को, इसे बंद करें। स्कूलों में मिड डे मील बंद करें, अच्छी टीचर लेके आवे, अच्छी शिक्षा लेके आवे, अच्छी पढ़ाई लेके आवे, इस देश को शिक्षित बनावे, ना कि भिखारी बनावे। आज ये देश Adani अंबानी जी और ये उद्योगपतियों के हाथ में जा रहा है। पहले अंग्रेजों के हाथ में था, अब इनके हाथ में जाने को तैयार है। इन्हें किसी के हाथ में न देवे, इन्हें अपने खुद से सक्षम बनावे, अच्छी शिक्षा लावे, देश की मट्टी पलीत ना करें ये।
आपने अंबानी Adani का नाम लिया, पंजाब में 200 से ज्यादा tower को डिस्टर्ब कर दिया गया, इससे तो कहीं ना कहीं आप ही का नुकसान है।
अरे भैया, हमारा क्या नुकसान है, दूसरा चला लेंगे। पहले फोन ना थे, टेक्नोलॉजी इतनी जिंदगी ना कटाती। Adani अंबानी का मट्टी पलीत करेंगे इतनी जिसकी कुछ हद नहीं। क्यों? क्योंकि सबसे ज्यादा जो लालच का टुकड़ा डाला है Adani अंबानी जी ने डाला है, युवाओं को भी और इस देश के नेताओं को भी।
लेकिन
सबसे ज्यादा दोषी इसमें Adani अंबानी जी हैं जी।
तो फिर तो आप पे आरोप लगा कि आप राजनीति कर रही हैं।
भैया राजनीति क्यों करते हैं? कौन लगा रहा हम पे आरोप? आइए सच बता रहे हैं, सच बताना गुनाह है तो ये गुनाह हम बार बार करेंगे। हमें कोई
लेकिन स्वदेशी कंपनी रामदेव जी को भी आप घसीट देते।
भैया रामदेव जी की 500 करोड़ की प्रॉपर्टी थी, 12,500 करोड़ की हो गई। उन्होंने देश के लिए ऐसा क्या करा जो उन्हें सुरक्षा मिली? सिर्फ एक सवाल मेरा पूरी मीडिया से, पूरे भारत से है, पूरे अपने देश से है, पूरे नेताओं से है, और जो सरकार है उस सरकार से है। अभी मैं सारे सवाल करूंगी बीजेपी से, क्योंकि सरकार उनकी है, congress से थोड़ी करूंगी, रालोद से थोड़ी करूंगी। तो अब हम उनका बहिष्कार इसलिए कर रहे हैं कि उन्हें जेड सुरक्षा क्यों मिली और वो सहयोग करते हैं, इतने एनजीओ चल रहे हैं, इतने वृद्धाश्रम चल रहे हैं, क्या उन्होंने किया किसी को सहयोग? इसलिए हम उनसे सवाल कर रहे हैं। 500 करोड़ की प्रॉपर्टी, 12,500 करोड़ की प्रॉपर्टी उन्होंने बना ली, किया उन्होंने देश को सहयोग? नहीं किया। कौन सी आफत आ रही थी? ऐसा कौन से रामदेव जी पे बम फट रहे हैं जो सुरक्षा में वो जाते हैं और वो गायब हो जाते हैं, मिल किसी से नहीं रहे हैं। चलिए, हमें उनसे कोई मतलब नहीं है, क्यों? हम अपने देश के नेता से बात करेंगे जिसको हमने चुना है।
लेकिन sambit patra कह रहे हैं कि किसान संगठन यहाँ पे राजनीति कर रही है और किसान बहकावे का शिकार हो रहे हैं।
sambit patra जी का बोलने में गेर फंसा है, पहली बात तो मैं आपको बता दूं। दूसरी बात, वो शिक्षित व्यक्ति नहीं है, उनको इतना नहीं पता 5 ट्रिलियन में जीरो कितनी होती है।
वरिष्ठ प्रवक्ता है पार्टी के,
वरिष्ठ प्रवक्ता हो, होने दो, वरिष्ठ प्रवक्ता होने से क्या होता है? मैं वरिष्ठ प्रवक्ता बन जाऊं, बोलने का मुझे पै भी ना पता, क्या फायदा? उनको इतना नहीं पता 5 ट्रिलियन में जीरो कितना होते हैं, पहली बात। दूसरी बात है, अगर उनसे किसी मुद्दे पर बात करते हैं तो उस रास्ते से वो वहां छोड़ के इधर चले जाते हैं, तो वो क्या प्रवक्ता? वो प्रवक्ता का ये मतलब होता है आप सवालों से ना भगे, सच्चाई का सामना करें और देश के हित की बात करें। ये प्रवक्ता का काम होता है। ये नहीं होता अपनी पॉपुलैरिटी बढ़ाओ, ये कर रहे किसान नहीं, किसान नहीं और क्या है भैया, बता किसकी फरत दिखवाऊं यहाँ पे? सारे किसान नहीं पाए, फिर क्या करेंगे सारे किसान अगर हुए ये? किसकी फरत दिखाऊं सारों में ते?
लेकिन सरकार तो अडिग है ना, आपको दिल्ली जाने भी नहीं दिया, जरा आप यहीं अटकी हो तो सरकार तो कहीं ना कहीं अडिग है।
भैया तू देख देख भाई मेरे, 26 जनवरी पे दिल्ली जावेंगे और परेड में शामिल होवेंगे। 26 जनवरी पे जो परेड होती है उसमें शामिल होवेंगे और लड़कियों को लेके जाएंगे, ट्रैक्टर चला चला के औरतें जाएंगी। हम भी इस देश के हैं, देश के वासी हैं, हमें भी हक है 26 जनवरी की परेड में शामिल होंगे, क्यों हक नहीं है? हम इस देश के नहीं है? नेता अभिनेता इस देश के हैं, वो शामिल हो सकते हैं उस परेड में, हम नहीं हो सकते? हम तुम देखना
आपने अभिनेता की बात की, लेकिन सन्नी देओल जैसे अभिनेता जो सिखों का किरदार निभाते हैं वो भी गायब है, कहाँ आपके समर्थन में कहाँ है वो?
भैया। भैया अब एक बात बताइए, आप सिख और हिंदू मुस्लिम ईसाई से इसको मत जोड़िए। ये किसान है, पूरा एक परिवार है जो नहीं दिख रहा है, जब वो बाद में दिखेगा तो उनसे ये सवाल करे जाएंगे। अब मीडिया का काम है, सरकार का काम है, सच्चाई को ढूंढे, सच्चाई को ढूंढे।
लेकिन प्रधानमंत्री तो खुद सिखों से मिलने कक्ष में जा रहे हैं, गुरुद्वारा जा रहे हैं।
भैया वो अपनी गलतियां मान रहे हैं और देखिए भगवान का घर है, वहां कोई भी जा सकता है। गुरुद्वारा एक ऐसी जगह है वहां कोई भी पनाह ले सकता है, कोई भी जा सकता है। अब वो सोच रहे हैं हम कैसे सामना करें भारत के किसान का, तो वो इसलिए जा रहे हैं। अपनी बुद्धि, भगवान उनको सद्बुद्धि दे वहां जाने से, ईश्वर परमात्मा उन पर अपनी कृपा बनाए, उनको सद्बुद्धि दे, उनको समझ आए कि मुझे क्या निर्णय लेना चाहिए, देश के हित में क्या है, मुझे देश के हित में क्या करना चाहिए, देश के युवाओं के हित में क्या है, मुझे वो करना चाहिए, उनको सद्बुद्धि दे ईश्वर।
आप एक इंटरनेशनल शूटर है, पढ़ी लिखी महिला है, लेकिन ये नहीं देख रही है कि जो किसान आंदोलन में बैठे हुए हैं इससे देश का कितना हजार करोड़ का डेली का नुकसान जो हो रहा है।
भैया जब मोदी जी नहीं सोच रहे, जब हमारी मट्टी पलीत हो रही, डेथ वारंट हमारे ये निकाल कर लिया है, जब ये हमारे बारे में नहीं सोच रहे हैं तो हम इनके बारे में नहीं सोचेंगे। और ये हमारे देश में जितना हो रहा है, सभी अपने भाई हैं, जिसको परेशानी हो रही है भाई, आगे आने वाले फ्यूचर में अपनी पीढ़ी को, अपने युवाओं को प्रॉब्लम ना उठानी पड़े, इसलिए ये आंदोलन चला है। किसी को कोई प्रॉब्लम हो रही है भाई, हम भी आपके अपने, आप भी हमारे अपने, हम आपसे हाथ जोड़ के माफी मांगना चाहेंगे। किसी को भी इस आंदोलन की वजह से प्रॉब्लम हो रही है, सहयोग करें, इनके बहकावे में ना आए। मैं रिक्वेस्ट करती हूँ सारी जनता से।
लेकिन आपको किसान भी तो नहीं मानते, ये भी तो दिक्कत है।
फरत दिखाऊं? बता, फरत देखेगा क्या? खेत नंबर बताऊं? बता चल। किसान का बोब है
नहीं दिखते भी नहीं किसान कह रहे हैं।
भैया, मतलब मैं भी कुर्ता पजामे फटे पैरूं, फटे पैरूं। 40,000 रुपए महीने की नौकरी करी, करा कमा रखा मैंने, जब ये कपड़े पहन रखे, चमचागिरी नेताओं की करके ना पहने, ठीक है। और दूसरी बात शूटर रही हूँ, ठीक। तीसरी बात यह पढ़े लिखे परिवार से भी हूँ। चौथी बात यह कि किसान का बच्चा नए नए कपड़े पहनने लगा, पढ़ा लिखा हो गया, इसलिए उनको प्रॉब्लम हो रही है। नौकरी करके पहन रखे, तलवे चाट के ना पहन रखे कपड़े भी।
लेकिन
और कहता हूँ फरत दिखाऊं
Adani अंबानी की आपने बात कही, Adani अंबानी एक व्यापारी है, देश में व्यापार कर रहे हैं, यही क्या है, तो फिर क्या दिक्कत है?
भैया, वो यहाँ के बेशक हैं, अब उनका टॉप 10 की लिस्ट में भी नाम नहीं है तो उनको बड़ा कष्ट हो रहा है। क्या करें अब हम, उनका नहीं है। किसानों ने, हम लोगों ने उनकी टॉप 10 की लिस्ट में से नाम कटवा दिया। हमको उनसे प्रॉब्लम ये है कि वो हमारी चीज को अपने में स्टॉक करेंगे, 2 रुपए को में खरीदेंगे 10 रुपए की चीज को, और हम ही को उसे बेचेंगे 20 रुपए में, 50 रुपए में, 200 रुपए। आलू 50 रुपए किलो बिका यार, भूख लगे थी खावे थे, और क्या मट्टी पलीत करवाओगे उनसे? तो ये परेशानी है हमको उनसे।
जब किसान, लेकिन वो तो कह रहे हैं 2022 तक आपकी आय दुगनी हो जाएगी, तो फिर
अरे ये जब हमने कह दी, ये पहला देश का ऐसा आंदोलन है कि सरकार की कोई दी हुई चीज किसान नहीं लेना चाहता, वो जबरदस्ती थोप रही है। ना थोपे, हमें दोगुनी आय ना करवानी। 4000 को मूंजी लिकड़ती, 3600 को बिकती कुंटल, अब क्या देखी 1500-1600 रुपए बिकी हो, बड़ी तो आए, इतनी तो बड़ी, और कितनी बढ़वावेंगे, हमें ना बढ़वानी यो आए, देश की मट्टी पलीत ना कराई, ना फाड़ के डस्टबिन में गिरे, फिर आगे की बात करें।
नहीं, आप कहना क्या चाह रहे हैं कि प्रधानमंत्री दबाव में काम कर रहे हैं, किसान किसी की
यस, बिल्कुल सही बोला, प्रधानमंत्री जी दबाव में है। मुझे तो ये भी शक हो रहा कहीं इन्होंने जबरदस्ती साइन ना करवा ली हो, अब ये वापस इसलिए ना ले रहे हो क्योंकि पूरे देश की जनता परेशान है, देश का किसान परेशान है। किसानों की बात नहीं मान रहे मोदी जी, जिन्होंने उनको चुना है। अब ये 4 उद्योगपतियों की बात मान रहे हैं, इसमें क्या कारण है बताइए? उनको किसानों की बात माननी चाहिए ना, क्योंकि किसानों ने उन्हें चुना है, वो उस सम्मानित पद पे नरेंद्र मोदी जी को हम लोगों ने बिठाया, तो हमारा दुख दर्द परेशानी हमारी उनको समझनी चाहिए, वो समझ रहे हैं उनकी। इतने फार्म हाउस, इस बिल का कब हुआ विरोध? तब ये आ चुका था, तभी हुआ ना, हमने विरोध किया, हमने अपने बड़े बुजुर्गों से समझा कि ये क्या है, इसमें प्रॉब्लम क्या है, तभी तो हम जैसे युवाओं ने और बड़े बुजुर्गों ने आकर इसका विरोध किया। Adani जी और Ambani ji agriculture farm house बनवा रहे हैं 2017 से भैया, इसका मतलब उनकी नज़रों में और उनके सहमति से इस बिल को इन्होंने पास किया है।
जिस तरीके से आप बातें मीडिया के सामने करती है, अब ये समझा जाए जहाँ तक महिला का योगदान उतना नहीं दिख रहा था, मीडिया नहीं दिखा पा रही थी, लेकिन अब ये समझा जाए कि कहीं महिला मोर्चा संभाल चुकी है अब यहाँ।
किसने कहा ना दिख रहा भाई? बिल्कुल संभाल चुके हैं भैया, महिलाओं ने देश चलाया है, ठीक है, घर चलाए। जिस औरत ने घर चला लिया, अपना घर समझ लिया, वो पूरा देश चला सकती है।
और कृपया करके ये भूल ना करें कि महिलाएं क्या नहीं कर सकती, सब कुछ कर सकती हैं महिलाएं भैया, भारत की नारी सब पे भारी।
तो फिर आप स्मृति ईरानी की आलोचना क्यों करती हैं?
स्मृति ईरानी की आलोचना करते हैं, प्राची जी की आलोचना करते हैं, क्योंकि वो महिलाओं को इज्जत सम्मान कुछ नहीं देती हैं, कुछ नहीं समझती हैं। सिर्फ वो चाहती हैं हम मंत्री पद पे कुर्सी ना छोड़ें, यहाँ बैठे रहें, चाहे महिलाएं मट्टी में मर जाएं, ठीक, वो ये चाहती हैं, इसलिए हम उनका बहिष्कार करते हैं और करेंगे। प्याज ले लेके बड़े बैंक में जाती थी जमा कराने के लिए, चूड़ियां देती थी मनमोहन सिंह जी को, अब कहाँ गई? अब देवे नरेंद्र मोदी जी को, तो हमें भी अच्छा लगेगा, हमारी देश की नारी अच्छा ही कर रही है, करी उन्होंने। इतने किसान शहीद हुए आंदोलन में, आके दो पल का मौन रखा उन्होंने? नहीं रखा। तो ऐसी नारी बेकार।
लेकिन मीडिया भी आपकी चीज़ों को सही से नहीं दिखा पा रही, आपको खालिस्तानी बोल दिया जाता है।
देखिए, जो हमारी प्राइवेट मीडिया है, सोशल मीडिया बहुत अच्छे से दिखा रही है, बहुत अच्छा हमें सहयोग कर रहे हैं और मैं उनका दिल से धन्यवाद कहना चाहूंगी। जो सरकारी मीडिया है वो तो काफी टाइम से बिकी हुई है, सबको पता है, हमें भी पता है, इस देश को भी पता है, विदेशों में भी पता है, बिकी हुई है। जो सही मीडिया है वो सही काम कर रही है। आज मीडिया के सहयोग से ये आंदोलन इतना आगे बढ़ा है, इतना लोग देश विदेशों में इसको जानते हैं, तभी तो बीजेपी सरकार की मट्टी पलीत हो रही भैया। विदेश में भी जुत्तियां पर आ रहे हैं इनको, लोग कह रहे हैं नहीं मत पहनाओ, पुरानी पहनाओ।
आपने कहा कि चिट्ठी पुराने ज़माने में भेजी जाती है, अभी आपको मैंने सुना, तो आपको नहीं लगता है कि सरकार कहीं ना कहीं बार बार चिट्ठी आती है, चिट्ठी जाती है, मुलाकात होता है और कोई समाधान नहीं निकलता, ऐसे में आपका जो आंदोलन है वो वक्त के साथ कमज़ोर पड़ जाएगा, आप लोग का हौसला कम हो जाएगा?
जी भैया, वक्त के साथ कमजोर नहीं पड़ने का। पहले वहां से वहां तक टेंट थे, अब इस कैमरे को लेकर जी, इस हुक्के से को भी लेकर जी, पीछे लोग लग रहे टेंट। सहयोग पूरा मिल रहा है सबका। गांव तक ट्रैक्टर ट्रॉली भर भर के आ रहे हैं, सब्जी पूरी, गोभी आ रही, आलू मूली गाजर सब आ रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
मतलब डटे रहिएगा।
बिल्कुल डटे रहेंगे। वाहेगुरु जी की अगर सम्मान, इज्जत, उनका प्यार, मोहब्बत, आशीर्वाद हमारे ऊपर कृपा रही, 570 साल से लंगर चल रहा है भैया, और चल जाएगा जब तक उसकी इच्छा होगी ईश्वर की।
तो ये थी महिला किसान जो कि खुद इंटरनेशनल शूटर रह चुकी हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियोस में, बने रहिए हमारे साथ, धन्यवाद।